Hello and welcome dear friends, स्वागत है आपका Indian web guru चैनल पर। दोस्तों आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे कि ot technician kya hai, ot technician course करने के फ़ायदे क्या है, ot technician का कोर्स ड्यूरेशन क्या होता है, ot technician course करने के बाद जॉब स्कोप क्या है और ot technician करने के बाद सैलरी क्या मिलेगी। तो वीडियो शुरू करते हैं। पहले हम जानेंगे कि ot technician course kya hai, what is OT technician course. OT technician का मुख्य काम है कि ऑपरेशन के दौरान डॉक्टर की हेल्प करना, उसके निर्देशों का पालन करना और इसके अतिरिक्त ऑपरेशन थिएटर में जितने भी इंस्ट्रूमेंट्स हैं उसकी देखरेख करना, ऑपरेशन थिएटर को तैयार करना यानी कि प्रिपेयर करना, ऑपरेशन से जुड़े सभी इंस्ट्रूमेंट्स को स्टरलाइज करना, ऑक्सीजन सिलेंडर और नाइट्रस सिलेंडर, सेक्शन मशीन का परीक्षण करना होता है। ot technician के मुख्य रूप से दो ब्रांच हैं paramedical फील्ड में। पहला है डीओटी, जिसका फुल फॉर्म होता है diploma in operation theatre technician. दूसरा है BOT, bachelor in operation theatre technician. Eligibility की बात करें तो डिप्लोमा इन ot technician में ट्वेल्थ पास विथ बायोलॉजी पैंतालीस प्रतिशत नंबर के साथ और बैचलर इन ot technician में ट्वेल्थ पास विथ बायोलॉजी पैंतालीस प्रतिशत नंबर के साथ होना अनिवार्य है। वहीं कोर्स फी की बात करें तो गवर्नमेंट कॉलेज में बहुत कम फी लगता है, वहीं प्राइवेट कॉलेज में डिप्लोमा इन ot technician की फ़ी पैंतीस हज़ार से चालीस हज़ार पर ईयर होती है और बैचलर कोर्स की बात करें तो बैचलर इन ot technician की चालीस हज़ार से पैंतालीस हज़ार पर ईयर होती है। कोर्स ड्यूरेशन की बात करें तो डिप्लोमा इन ot technician का कोर्स ड्यूरेशन टू ईयर का होता है, वहीं बैचलर इन ot technician की थ्री इयर्स का होता है। अगर बात करें जॉब स्कोप की तो आप private hospital, government hospital, nursing home इत्यादि जगह पर आप जॉब कर सकते हैं। जॉब की अपार संभावनाएं हैं। सैलरी की बात करें तो एज ए फ्रेशर बारह हज़ार से पंद्रह हज़ार मिलती है। एज ए फ्रेशर का मतलब कि आपको शुरुआती दौर में जिस समय आप प्रैक्टिस करेंगे उस समय आपकी सैलरी बारह हज़ार से पंद्रह हज़ार आपको मिलेगी। वहीं यदि आप गवर्नमेंट जॉब करते हैं तो आपकी सैलरी एबव पच्चीस हज़ार से मिलती है, यानी पच्चीस हज़ार से ज़्यादा मिलेगी यदि आप गवर्नमेंट जॉब करते हैं इस कोर्स को करने के बाद। तो उम्मीद करता हूं दोस्तों आपको ये वीडियो अच्छा लगा होगा। इस चैनल को सब्सक्राइब करें और यदि इस कोर्स से रिलेटेड कोई क्वेरी है, क्वेश्चन है तो कमेंट में पूछ सकते हैं। इस वीडियो को लाइक और शेयर करें। धन्यवाद।